नाव अलेकम क्लास इस वीक हम लक्षर 27 में पार्ट A पार्ट B नहीं करेंगे बलके सिर्फ एक ही लक्षर स्टडी करेंगे और टॉपिक हमारा होगा टीवी प्रोडक्शन यानि लक्षर एक से मुराद यह है कि 27 लक्षर होगा लक्षर नमबर 28 दोनों लक्षर के पार्ट नह ज्यादा नहीं होगी क्योंकि हम जो क्रेट आवर्ज उसको जूम पर स्टडी करके पूरा करेंगे तो टीवी प्रोडक्शन के बारे में बात करते हैं तो यह तो एंड का क्वेस्टन है इससे पहले हम कुछ स्टेजिस पढ़ते हैं कि टीवी प्रोडक्शन है क्या चीज़ सब्सक्राइब कि टीवी प्रोडक्शन की तीन स्टेजिस होती है रिप्रोडक्शन और पॉस्ट प्रोडक्शन यानि बेस्टिकली प्रोडक्शन ही प्रोसेस है उ प्रूडूर्टन किया करने और चीज्य चीजु करने से पहले चीजें होती है इसको करने से पहले यह कुछ से करने कि में कि द्यूग कि यह कुछ धनगे क्योंकि प्रूड़क्शन champion साइस करके पढ़ें सब चीजें जिसमें कबर हो लेकिन जब ड्रामों की बात होती तो जाहर सी बात है वह अलग कॉंस्ट होता है क्योंकि वह रिकॉर्डड शोज होते हैं और एपिसोड बेस होते हैं तो उनकी प्रोडक्शन या फिल्म प्रोडक्शन वह टूटल अलग इन फेजें जो है इसके रिक्वाइड तो कंप्लीट अ मीडिया पॉडट्ट फोम आईडिया तो फाइनल मस्टर कभी ए सबसे पहले तो आपको प्लाइडिया आता है कि मैंने ये चीज़ करने जाना है इस प्रोसेस के अप्लाय तो अनी ताइप उ मीडिया प्रोड़क्श और अप्रोसेसि — जो ये तेन क्या क्या चीज़ है प्रोसे निया है य कृट्ण व्दंशिय उन्ہ जासे है कर दूंड से माई फिल्टक्शि कर गट्व आपको टर व्र क्रीम रक्राइब तो आइडियंन क्या अन्ये प्रोड़क्शं स्क्रिप्टिंद शल्य गों रिकशिन एक्षिए अब आता है प्रोडक्शन का जो एक्षिए शूटिंग होती है और थर्ड आता है पोस्ट प्रोडक्शन यानि एवरिटिंग बिट्विन प्रोडक्शन और क्रेटिंग फास्टर and creating the final master copy Other stages include में ये कहता है financing है जाइर सी बात है उसके बगए कोई काम होई नहीं सकता budgeting के बगए this happens before क्योंकि जब हम कोई चीज करने जा रहे हों तो पता होना चाहिए हमारा budget रेतना है screen play and this can be consider a separate stage before pre-production और end में distribution कि जब production हो जाए तो हमें इनको किस तरह अवान तक distribute करना है ये जो website media college dot com इसमें सारी glossaries दी गई हैं media की तो हम TV के perspective से इसको अलग से भी एक लक्षित में study करेंगे ताकि पता चल सके क्योंकि ब्रॉडली आप लोगों ने ये तो सुना ही होंगे production, direction, screenplay, script writing spot boy इस तरह की चीज़ें जो media में usually use होती हैं लेकिन कुछ hidden terminology होती हैं या बहुत limited जो बहुत कम लोगों को पता होती है जिसमें जैसे DSNG events होती है वो बहुत कम लोगों को पता है DSNG से क्या बनता है और वो किस purpose के लिए होती है हाला कि आप आते जाते देखते हैं उसे इसी तरह उससे एक बड़ी process भी होती है जो पूरा एक studio लेकर चल रही होती है तो हम यहां पर देखते हैं इसको study.com में क्या कहता है TV production के बारे में अच्छा इसको आप ऐसा carrier भी adopt कर सकते हैं और हरान कुर बात यह है कि लोग बहुत कम जाते है production set की तरफ यानि रुजान कम है लोग हैं तो चीज़ें चल रही है मगर जिससे पूछो तो उसका answer यह होता है कि मुझे news anchor बनना है या social media पर जाना या acting के तरफ जाना है दो front camera की तरफ आने पर जादा रुजान देते हैं हाला कि जो back end पर आप काम कर सकते हैं या creativity ला सकते हैं वो front end पर नहीं होता अगर बात होई है कि जो शौरत है वो सारी front man वारे कोई मिलती है अब फिल्म के अंदर भी ऐसी होता है कि जो producer होता है या director होता है उसको बहुत कम लोग जानते हैं सारा credit जो है वो फिल्म का main lead actor या जितने भी characters या crew होता है वो ले लेता है कि कह रहे है कि आप अगर इसमें career start करना चाह रहे हो तो कैसे कर सकते हैं most professional process a bachelor's degree and working knowledge of the television industry इसमें आपके पास एक तो पहले डिग्री हो फिर थोड़ा बहुत इसमें working knowledge हो काम कैसे करती है production तो ही कहरा है there are colleges and universities जो इसमें डिग्री दे रही है जिसमें student मुख्लिफ areas of production के बारे में study करते हैं कि आप कितने restricted हैं मीडिया में काम करते हुए प्रोडक्शन के process के वाले से आप राइटिंग पढ़ते हैं डिरेक्शन पढ़ते हैं technology, innovations, digital media, camera, sound, lighting and editing अच्छा कहरा है many career tv producers started out as production assistant यानि वो सबसे पहले किसी बड़े producer के साथ उसके assistant लगते हैं वहीं पर काम सकते हैं और वत के साथ साथ main producer बन जाते हैं तो TV production में जितनी भी चीज़ें होती हैं उसमें आप कौन कौन से field चूज कर सकते हैं उसमें सबसे बहले producer है camera operator है camera operator तो खेर highly skilled job नहीं है और यह बचारे अक्सर परिशान ही होते हैं माली इतवार से भी और हर तरफ सबसे ज़्यादा जो रूलते हों यहीं लोग घंटों दजार करना और एंड में जाके सिर्फ camera लेके खड़े हो जाना लेकिन बारहाल जिसको शौक हो वह बिल्कुल जा सकते हैं इस फिल्म एन वीडियोएडिटर डइरेक्टर प्रोडक्षेन डिजाइनर कस्ट्यूम डिजाइनर कास्टिंग डिएर्टर प्रोडक्षेर असिस्टेंट कोष्ट प्रोड़क्षन सूपर्वाइजरा और कंट्रोल ओपरेटर ठीक है यह यूज के वाले से शैलरी बताय है और दिदम वीडिटर के परद करते हैं और इसको डिटेल मताया है है कि क्या करता है मैं और दिवी प्रोडक्षयन में उसने वह बचाहिए कि एक फिर प्रोडूक्षण ऑर फिर पोस्ट प्रोडूक्षण है मेडा है हम देखते हैं टेलिवीजन स्टुद्यो तिर आएट एंप टेर्टियू उस्तूडियो में एक श्टूडियो बता वह थे इस्ट्रेस्ट परिफेशन होते हैं प्रुफेशनल वीडियो केमरा होता है मैक्रोफोन होते स्टेज लाइटनिंग होती है सेवरल वीडियो मोनिटर्स होते हैं असमाल पब्लिक एडरस सिस्टम होता है और बिट्वीन दपी सी एर स्टूडियो एंड इस्टूडियो फ्लोर अच्छा जी और फ्लोर मैनिजर होता है इना उसके लावा चैमिरा ऑपरेटर्स और टैली प् डिवांड आब लोगों का पता है रखनि उसके सामने जो लगां की बड़ देखते हैं की रगात है कि यह सामने एक एक जुक्त में चलती जा रही है यह समने स्क्रीन जूम इन हो जाए तो और क्लिए नदर आ जाएगा यह देखें अब यह शो हो रहा होता है कैमरे की तरफ देख रहे हैं और यह इसको पढ़के देखके पढ़ड़े होते हैं अगर आपकी रिडिंग स्किल अच्छी है आवाज अच्छी है न्यूस कास्टर बनने के यह बहुत मौजव हैं कि आजकल तो खेर मीडिया में शक्ल सुरत भी बहुत चाहिए होती है लेकिन अवाज अच्छी हो और रिडिंग स्किल्स हो आपकी एक्सेल करने के चांसे बहुत ज़्यादा है कि अच्छी को बंकर देते हैं तो यह टाली प्रॉंटर होते हैं एवन प्रेजिडेंट पुष तक जो है वो टाली प्रॉंटर जरिए स्पीच देते रहें वह आप देसकते हैं कुल है तरह होता है पेपर प्राम्टर में आप चीज रहे होते हैं कि अच्छा प्रोडक्षान कंट्रोल होता है सेंट्रल सरोम होता है के अधियर्टर जैनेरेटर customer डिजिटल वीडियो एफेक्ट्स वीडियो रॉटर्स इसके लिए सबसे अच्छा यह कि आप लोग करने कभी में श्टूडियो देखा हो यह पर प्रोग्राम होता है और अगर मौका मिला तो हम लोग कोशिश करेंगे कि किसी जगा एक छोटा ग्रूप बनाकर बजट कर लें ताके जान सकेंगे किस तरह से एक चीज़ें काम करती है अच्छा इसके लावा हाई इनको आप जानते होंगे जबरान पेशमाम यह जीओ के प्रोड्यूसर रहें आजकल रूटर के साथ हैं तो मतलब आज शाजेब खांजादा का शोव यह प्रोड्यूस करते रहें लेकिन आज तक नो नहीं जानता को जानता है इनको नहीं जानता तो बात यह के पीछे एक बंदी के इतनी मेहनत है और सारी जो पॉपलियरटी अफरेंट और नो डाउट के सामने काम करना बहुत चैल बहुत प्रेशयर होता है इस में घल्थी की के vagyis नहीं होती फिंटेअल जो प्रोड्यूसर होता है कि वो ओनर ओब ऑफ दशो में थैसे हैं अगर ओके ल्ग विद्प सिव के अंधे से यह नग होता है तो एक स्लाइट शो थी जिसमें टीवी प्रोड़क्शन के वाले से था उसको तेज तेज देख रहे थे कि क्या कहता है यह कि इसमें भी आड़ आना शुरू हो गए बैसिक चीज है कोई नहीं चीज होगी मानने को बताँगा प्रोड़क्शन बिसक अट गरर्द देखा ऑगा लगा निशीन कान में कुछ लगा ह मै 컨le की प्रोडूक्शन के ले एक साथ को लोत अच्छा जो बडी प्रोडिक्शन होती है सप्राइट है वारना बर वबेसेकली डार्य प्रोडेसर सेम ही होते हैं इसमेन वीडियो इंगरेटेर्टार्यशुरे तो बड़े पहचीदगी होती है इनमें असान नहीं होता है शो को लांच करना पहुत सारा चीज है इसमें में चीज बज़ट होती है बज़ट हो तो पर यह सब चीज़ें पॉसिबल होती है प्लेइबेक ऑपरेटर स्क्रिप्ट सुपरवाइजर काईरोन ऑपरेटर अच्छा उन ग्राफिकल ऑपरेटर होता है जो पट्टियां चल रही होती है टाइटल्स शो उसकी पगहरा उनको अपरेट कर रहा होता है कैमरा ऑपरेटर ऑडियो टेखनिशन आए वीडियो इस्व फीचे आप देख सकते है ये शारे कर रहा होता है है अर्दुटा आर्प पोस्ट आफ प्री प्रोड क्शे अब ये फिसे बता दिया है प्री प्रोडरक्शन में अब लोग के साथ तो ढव्य ग्रुप में डाल दो है ग्रूब है आप लोग के लिए तो टीवी प्रोटक्शन हम क्लोज करते हैं आज नेक्स्ट लेक्चर में हम टीवी के अवाले से फाइनल टॉपिक पढ़ेंगे और फिर नेक्स्ट वीक हम सोशल मेडिया या डिजिल मीडिया को शुरू करेंगे